Hello everyone, welcome to Learner Bee Extra. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class9th Maths की बुक का जो आपका चैप्टर है थ्री, chapter 3 की एक्सरसाइज 3.2। इससे पहले हम लोग जो पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट जो होते हैं ना चैप्टर के, जो पर समझ रहे हैं हम लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, वो हम उस, इससे पहले की वीडियो में कवर कर चुके हैं, आप लोग देख सकते हैं। और आपके साइंस के भी काफ़ी सारे चैप्टर्स जो है हमारे चैनल Learner Bee Extra पे कवर है, काफ़ी सारा कुछ कवर है, काफ़ी सारे चैप्टर्स ऑलमोस्ट कंप्लीट ही होने वाली है आपकी बुक। और जो एसएसटी है, इंग्लिश है, हिंदी है, ये सारी जो चीज़ें हैं वो हमारे चैनल लर्नर बी पर है। लर्नर बी आप लोग यूट्यूब पे सर्च करेंगे, आप Learner Bee class 9th history या एसएसटी हिस्ट्री ज्योग्राफी जो भी आप है सब कुछ वहाँ पर अवेलेबल है, आप लोग वहाँ पर जा कर के देख सकते हैं। तो इसमें देखिए, इसमें हम लोगों ने समझा था कि जो हमारी बेसिक वाली वीडियो है वो ज़रूर देखिए, मैं कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड करवा दूँगी। इसमें पहला क्वेश्चन है, देखिए, what is the name of horizontal and vertical lines drawn to determine the position of any point in the Cartesian plane. तो देखिए, ये वाली एक्स एक्सिस होती है और ये वाला होता है वाई एक्सिस, ठीक है। तो जो एक्स एक्सिस होता है ना, ये वाला हमारा होता है हॉरिजॉन्टल। तो जो हॉरिजॉन्टल है इसका आंसर है एक्स एक्सिस, ठीक है, उस वीडियो में हमने सब देखा था। और वर्टिकल लाइंस जो है इसका आंसर है वाई एक्सिस, ठीक हो गया। जो हॉरिजॉन्टल है, हॉरिजॉन्टल वाली होती है एक्स एक्सिस, और जो हमारी वर्टिकल वाली होती है इसका नाम हमारा वाई एक्सिस होता है, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल एक्स एक्सिस और वर्टिकल वाई एक्सिस। अब नेक्स्ट आता है कार्टेशियन प्लेन क्या होता है। ये पूरा का पूरा ये जो भी है ना, ये सारा का सारा जिस पर कोऑर्डिनेट्स वगैरह सब बन रहे हैं, इस पूरे को हम कार्टेशियन प्लेन बोलते हैं। नेक्स्ट है name the part of each, what is the name of each part of plane formed by these two lines. तो ये जो लाइंस ऐसे करके चार पार्ट्स में डिवाइड कर देती हैं, तो इनको हम लोग बोलते हैं क्वाड्रेंट्स। ये क्वाड्रेंट 1 है, ये क्वाड्रेंट 2 है, quad Q U A D R A, ये होती है स्पेलिंग, देखो Q U A D R A N T, quadrant. तो ये ऐसे करके चार पार्ट्स में डिवाइड हो रहे हैं। क्वाड्रेंट 1 है, ये क्वाड्रेंट 2 है, ये क्वाड्रेंट, अ, 3 है और ये वाला क्वाड्रेंट 4 है। तो इसका सेकंड वाले का आंसर क्वाड्रेंट है। Name the, uh, write the name of the point where two lines intersect. तो देखिए जो दो लाइन जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती हैं ना, इस पॉइंट का नाम होता है ओरिजिन। ये सारा का सारा हम इससे पहले की वीडियो में देख चुके हैं। अब see figure 3.14 and write the following. हमें बी के कोऑर्डिनेट्स अब देखेंगे, फिगर बी के कोऑर्डिनेट, सी के कोऑर्डिनेट और माइनस थ्री माइनस फाइव किसका कोऑर्डिनेट होता है ये हमें बताना है, ठीक है। ये सारे के सारे क्वेश्चंस हमें इस फिगर से सॉल्व करने हैं, ये वाली जो हमारी फिगर है। अब हमें पूछा गया था कि हमें बी के कोऑर्डिनेट्स बताने हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या था कि जो बी है इसके कोऑर्डिनेट्स बताने हैं। तो देखिए कोऑर्डिनेट्स ना हमेशा ऐसे होते हैं, एक्स कॉमा वाई की फॉर्म में लिखे होते हैं। आगे वाला एक्स एक्सिस पर जो भी पॉइंट है और वाई एक्सिस पर जो भी पॉइंट है वो पीछे वाले पे लिखते हैं। तो हमें बी के बताने हैं। तो देखिए ये रहा बी, बी में एक्स एक्सिस पर क्या रहा है, ये देखिए यहाँ पर माइनस फाइव है, तो ये देखिए ये है बी, ये और ये, तो ये वाला हमारा बी है, तो ये वाली लाइन लेनी है हमें इसमें और एक ये वाली लेनी है। तो ये जो सीधी लाइन है ये वाली हमें बताती है, ऐसे जो स्ट्रेट खड़ी हुई लाइन है ये हम लोगों को एक्स एक्सिस की वैल्यू बताती है। तो एक्स एक्सिस की जो वैल्यू है वो है फाइव, और ये जो ऐसे करके सीधी जाती है कहाँ पर पॉइंट यहाँ से लेकर यहाँ तक है, तो ये वाला एक्स एक्सिस पे क्या आ रहा है माइनस फाइव, वाई एक्सिस पे क्या आ रहा है टू। तो इसके जो बी है, बी के कोऑर्डिनेट्स क्या हो गए, बी के जो कोऑर्डिनेट्स हो गए वो माइनस फाइव कॉमा टू बन जाता है। सिंपल है, ठीक है। तो जो बी है उसके जो कोऑर्डिनेट्स हैं, बी के कोऑर्डिनेट्स हमारे क्या बन जाते हैं, बी के कोऑर्डिनेट्स हमारे हो गए माइनस सॉरी बी के coordinates minus five comma two. देखिए आपको आ रहा है ना समझ, माइनस फाइव क्योंकि देखिए जो लाइन है यहाँ पर जाकर के एक्स पे कहाँ पे लग रही है माइनस फाइव पे, और वाई पे कहाँ पे लग रही है टू पर, तो माइनस फाइव कॉमा टू। अब हमें सी के कोऑर्डिनेट्स बताने हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन था ना कि सी के कोऑर्डिनेट्स बताओ, तो सी के कोऑर्डिनेट सी कहाँ है, ये रहा। तो सी एक्स, ये वा, देखिए ये वाली जो होती है ये एक्स एक्सिस होती है ऐसे करके, ये वाली क्या होती है, ये वाली वाई एक्सिस होती है। तो जो सी है, सी हमारी वाई, ये वाली वाई एक्सिस है जो ऐसे लंबी लंबी जो सीधी खड़ी होती है वो वाई एक्सिस। तो जो सीधी खड़ी लाइन है सी उससे कहाँ पे जा करके लग रहा है, सी उससे माइनस फाइव पर है ना, देखिए माइनस फाइव पे जा करके सी उससे लग रहा है। तो सी इससे कहाँ पे जा करके लग रहा है माइनस फाइव पर, और सी इधर से जा करके इससे कहाँ पे जा करके लग रहा है एक्स एक्सिस पे, एक्स एक्सिस पर फाइव पर लग रहा है ना, देखिए एक्स पे फाइव पर लग रहा है और वाई पर माइनस फाइव पर। तो जो सी के कोऑर्डिनेट है, क्योंकि हम एक्स कॉमा वाई लिखते हैं, पहले एक्स और बाद में वाई, तो एक्स है हमारा फाइव और वाई की वैल्यू है हमारी माइनस फाइव, तो फाइव कॉमा माइनस फाइव से हमारा पूरा निकल के आ जाता है। अब आगे देखिए हमें ये बताना है माइनस थ्री और माइनस फाइव क्या है। तो माइनस थ्री और माइनस फाइव का फोर्थ वाला third minus three minus five ढूंढते हैं। माइनस थ्री हमें कहाँ मिलेगा, माइनस थ्री हमें कहीं यहाँ पर मिलेगा, ये देखिए ये रहा माइनस थ्री। और माइनस फाइव हमें कहाँ पर मिलेगा, माइनस फाइव हमें यहाँ पर मिलेगा। तो ये देखिए ये माइनस थ्री की लाइन ऐसे करके जाएगी और ये माइनस फाइव से ऐसे करके जुड़ जाएगी। तो यहाँ पर कौन सा पॉइंट आ रहा है, ई पॉइंट आ रहा है। Minus three comma minus five ढूंढने को बोला गया था ना हमें, तो ये देखिए माइनस थ्री ये एक्स एक्सिस पे यहाँ पर है और माइनस फाइव हमारा वाई एक्सिस पर, क्योंकि आगे वाला एक्स होता है पीछे वाला वाई, तो माइनस थ्री एक्स एक्सिस पर ये रहा। इससे हम ऐसे करके सीधी लाइन खींच देंगे, हम्म, ऐसे करके ये रही। तो हम इसे ऐसे करके और हम देखेंगे कि माइनस फाइव कहाँ पर है, तो माइनस फाइव से ऐसे करके लाइन आई, माइनस थ्री से ऐसे करके आई, हमें परपेंडिकुलर बना दिया, ये माइनस थ्री था, ये माइनस फाइव था, तो यहाँ पर ये आकर के मिल गए। तो minus three comma minus five की जो पॉइंट है वो क्या है, ई है। तो ये वाला जो था ना हमारा थर्ड वाला, इसका आंसर ई हो जाएगा।
बहुत सिंपल चैप्टर है ना। Point identify by the coordinates two comma minus four हमें ढूंढना है कहाँ पर है। तो सबसे पहले टू कहाँ पर होगा, सिंपल सा ये देखिए ये रहा टू, और माइनस फोर कहाँ है, माइनस फोर तो कहीं यहाँ पर नीचे होगा। तो ये टू ऐसे करके और माइनस फोर ऐसे करके, तो माइनस फोर ये रहा और टू ये रहा, इस पे कौन सा पॉइंट बन रहा है, जी। तो जो फोर्थ पार्ट था ना हमारा, फोर्थ पार्ट का आंसर हमारा हो जाएगा जी, क्योंकि माइनस फोर ये रहा, ये रहा माइनस फोर, ठीक है, और ये रहा टू, तो ये हमारा आ गया माइनस फोर कॉमा टू किस, सॉरी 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 टू आगे आएगा क्योंकि एक्स एक्सिस का है। टू कॉमा माइनस फोर किसका हो गया, आंसर है जी। तो जो फोर्थ वाला क्वेश्चन है ना, ये वाला टू कॉमा माइनस फोर, इसका आंसर हो जाएगा जी। अब ये देखिए फिफ्थ जो पार्ट है इसमें पूछा गया है abscissa of point D. Abscissa का मतलब होता है एक्स एक्सिस, एब्सीसा का मतलब एक्स एक्सिस। तो डी पॉइंट जो है उसमें एक्स एक्सिस कौन सी वाली है, डी ये रहा, डी की एक्स एक्सिस कौन सी है, देखिए डी जहाँ पर जाकर के लग रहा है एक्स एक्सिस पे वो कौन सा पॉइंट है, वो है हमारा सिक्स। तो डी, डी जो है वो एक्स एक्सिस पर जहाँ पर जाकर के लग रहा है वो है सिक्स, ठीक है। डी कहाँ पर लग रहा है एक्स एक्सिस पे जाकर के, सिक्स पर लग रहा है। तो हमारा इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी की जो एब्सीसा है यानी कि डी का जो एक्स एक्सिस का पॉइंट है वो है सिक्स, डी का एक्स एक्सिस का पॉइंट सिक्स है, तो एब्सीसा क्या हो गई सिक्स। ऑर्डिनेट, ऑर्डिनेट यानी कि वाई एक्सिस, वाई एक्सिस पर जो पॉइंट बन रहा है वो ऑर्डिनेट होता है, हमने बेसिक वाली वीडियो में सब देखा है। ऑर्डिनेट एच, एच का ऑर्डिनेट यानी कि एच जो है एक्स एक्सिस पर कहाँ जाकर के मिल रहा है, एच सॉरी ऑर्डिनेट, ऑर्डिनेट पूछा है ना, तो ऑर्डिनेट जो है, ऑर्डिनेट हमारा वाई एक्सिस के लिए होता है, ऑर्डिनेट हमारा होता है वाई एक्सिस के लिए। तो ये हमारा वाई एक्सिस पर कहाँ जाके मिल रहा है, एच, एच वाई एक्सिस पे मिल रहा है माइनस थ्री पर जाकर के। तो हमारा जो सिक्स्थ पार्ट है उसका आंसर हो जाएगा माइनस थ्री। क्यों? क्योंकि एच जो है वो यहाँ पर माइनस थ्री पर जाकर के वाई एक्सिस पर मिल रहा है। तो ये वाला हो गया एच का answer minus three. Coordinates of L, L के कोऑर्डिनेट्स, कोऑर्डिनेट्स हम लोग किस फॉर्म में लिखते हैं, एक्स कॉमा वाई की फॉर्म में है, तो हम लोग कोऑर्डिनेट्स लिखते हैं। तो एल के कोऑर्डिनेट्स हमें बताने हैं। एल कहाँ पर है, ये रहा एल, ये रहा एल। अब देखिए मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि अगर जैसे कि कोई उसी एक्सिस पर सिर्फ और सिर्फ डॉट लगा हुआ है, कहीं बीच बीच में कहीं पर नहीं, एक्स एक्सिस पर ही, यहाँ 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 नहीं, जो पॉइंट लगा हुआ है वो उसी एक्सिस पे, चाहे तो एक्स सॉरी जो पॉइंट लगा हुआ है वो एक्सिस पर, मतलब या तो एक्स एक्सिस पर लगा हुआ है या फिर वाई एक्सिस पर लगा हुआ है। इसका मतलब ये है कि अगर ये पॉइंट, क्योंकि देखिए एल है ना, ये वाई एक्सिस पर ही लगा हुआ है, इसका जो एक्स है ना वो ज़ीरो है, क्योंकि एक्स से तो ये कहीं जा कर के मिल ही नहीं रहा है। जब ये एक्स से जा कर के नहीं मिल रहा है, इसका मतलब है एक्स इसका ज़ीरो है और वाई पर ये फाइव पे है, ठीक है? क्योंकि ये एक्स से कहीं भी नहीं मिल रहा जाकर कि यहाँ कहीं ऐसे कोई कोई लाइन बनी नहीं रही, कोई परपेंडिकुलर कहीं जुड़ वुड़ नहीं रहा है, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ वाई पर ही बन रहा है। तो एल के जो कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे वो ज़ीरो कॉमा फाइव हो जाएंगे। फाइव पीछे क्यों लिखा गया? क्योंकि जो वाई वाला है वो पीछे लिखा जाता है और एक्स वाला आगे। नेक्स्ट है एम। एम के हमें कोऑर्डिनेट्स पॉइंट बताने हैं। एम कहाँ पर है? एम देख लेते हैं, ये रहा एम, एम है ये रहा। अब एम कहाँ कहाँ पर लग रहा है ये देखिए, एम हमारा कहाँ पर बन रहा है, एम तो हमारा पूरा, ये देखिए ये जो है ना ये वाले, ये एम के नहीं है, ये वाले तो ई के हैं। आपको बस ये बात ध्यान रखनी है, एम तो यहाँ पर है, मतलब बिल्कुल लाइन पर ही इसका पॉइंट हमें बना हुआ दिख रहा है। देखिए ई का पॉइंट यहाँ पर बन रहा है, एच का यहाँ पर बन रहा है, जी का यहाँ पर, मगर एम का कहाँ पर? एम का तो ये देखिए पॉइंट यहीं का यहीं बना पड़ा है। तो इसका मतलब ये है कि एम के लिए एक्स की तो वैल्यू है बट वाई की वैल्यू नहीं है। तो एम का कोऑर्डिनेट हमारा माइनस थ्री, क्योंकि हम एक्स आगे लिखते हैं और वाई पर तो ये है ही नहीं, तो वाई हमारा हो जाएगा ज़ीरो। तो इसका आंसर हो जाएगा माइनस थ्री कॉमा ज़ीरो। तो ये वाली एक्सरसाइज हमारी कंप्लीट हो गई है। कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगता है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको आपकी पूरी बुक यहाँ पे पढ़ने के लिए मिल जाए। अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए। Thank you.